क्वेश्चन बड़ा इंटरेस्टिंग है और क्वेश्चन कह रहा है कि a man of height 2 metre is bungee jumping from a platform situated 25 metre. तो एक जो पर्सन है वो 25 मीटर ऊंचाई से बंजी जंपिंग कर रहा है, उसकी हाइट 2 मीटर है, ठीक है। और ये कहता है कि जब वो पानी को टच करता है तो उसकी स्पीड जीरो हो जाती है, काइनेटिक एनर्जी उसकी जीरो हो जाती है जस्ट टच करने के पहले, ठीक है। और इक्विलिब्रियम पोजीशन में जंपर जो है वो जो रोप से हैंग कर रहा है वो पानी से 8 मीटर ऊपर रहता है। अनस्ट्रेच्ड लेंथ ऑफ रोप निकालनी है और मैक्सिमम स्पीड और एक्सेलरेशन निकालना है जो कि जंपर ने अचीव की है। तो आप लोग क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ लीजिएगा, उसके बाद सॉल्व करने के लिए अटेम्प्ट करिएगा। तो मैं इसको सिंप्लीफाई करके नेक्स्ट स्लाइड से आगे बढ़ने जा रहा हूं बच्चों। देखिए क्वेश्चन जो कह रहा है मैं यहां पर ड्रॉ करता हूं। पहली बात ये कि ये वाटर की सरफेस है और जंपर जो है यहां से यहां तक की हाइट जो है उसकी 25 मीटर की है, ठीक है, यानी एच की वैल्यू जो है वो 25 मीटर की है। तो जंपर जब बिल्कुल कूदता है ऐसे, तो जब पानी को टच करता है, ठीक है, तो ये जो इसकी जंपर की हाइट है एच नॉट, ये आपको 2 मीटर दी गई है। तो जाहिर सी बात है कि जो रोप की जो लेंथ आएगी वो आपकी 23 मीटर की आ जाएगी, जो रोप की लेंथ आएगी वो 23 मीटर की आ जाएगी। और इस वाले पॉइंट पे इसकी काइनेटिक एनर्जी जो है वो जीरो होती है, ऐसा क्वेश्चन में दिया गया है। और जाहिर सी बात है कि स्टार्टिंग में इसकी u is equal to zero दी गई है और kinetic energy E is equal to obviously क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। ये सारी चीजें दी गई। इसके बाद जब वो इक्विलिब्रियम पोजीशन में रहता है, आपको ये भी दिया गया है कि जब वो इक्विलिब्रियम पोजीशन में रहता है तो इसकी जो लेंथ दी गई है, ठीक है, तो ये जो जमीन से ऊपर ये 8 मीटर रहता है, ठीक है भाई, ये मतलब जमीन मतलब पानी वाली। और जाहिर सी बात है ये आपका कितना हो गया, 2 मीटर हो गया, 8 2 10, तो ये कितना बचा आपका, आप खुद देख लीजिए, ये आपका बचा 15 मीटर, ये आपका बचा 15 मीटर, ठीक है। तो ये सारी इंफॉर्मेशंस आपको याद रखनी होगी। अच्छा, स्प्रिंग कांस्टेंट रोप के लिए स्प्रिंग की तरह स्ट्रेच कर सकती है तो उसको हम लोग के अज्यूम कर लेते हैं। अब अगर केवल अनस्ट्रेच्ड रोप ले ले, अनस्ट्रेच्ड रोप ले ले, तो उसकी लेंथ को हम एल नॉट ले लेते हैं, है ना। मैक्सिमम लेंथ ऑफ रोप, इसको हम लोग L1 ले लेते हैं। तो L1 की वैल्यू बच्चे यहाँ पे हमने ऊपर कैलकुलेट कर रखी है, ये 23 मीटर है, ठीक है। At equilibrium, at equilibrium length of rope, इसको बच्चे हम लोग L2 ले लेते हैं और जैसा कि आप डायग्राम में देख पा रहे हैं इसकी वैल्यू 15 मीटर है, ठीक है। तो ये जो पहला पेज जो मैंने सॉल्व किया है इसके डेटा बहुत जरूरी है, इसको मत भूलिएगा, ठीक है, ये मत भूलिएगा वरना क्वेश्चन नहीं होगा, ठीक है। अब यहाँ पे हमने जो अजम्पशंस किए हैं कि हम मास ऑफ रोप को बच्चे, मास ऑफ रोप को नेग्लेक्ट कर दे रहे हैं, हम रोप के मास को नेग्लेक्ट करेंगे और centre of mass of person को मिड में मानेंगे, ठीक है। व्हेन मैन मतलब जंपर टचेस द वाटर, जब मैन वाटर को टच करता है, ठीक है, तो जाहिर सी बात है कि हाइट पे से कूदा है तो हाइट पे जो उसके पास एनर्जी थी वो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी थी। ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी लास्ट में जब वो वाटर को टच कर रहा है तो उसकी स्पीड जीरो हो जा रही है, यानी काइनेटिक एनर्जी क्या हो रही है, जीरो हो रही है। तो ये सारी की सारी ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी उसकी इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी में कन्वर्ट हो जाएगी, है। तो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी आपकी हो गई एमजीएच हो गई, और रोप खींची है तो स्प्रिंग की तरह इसकी elastic potential energy half K X square हो जाएगी, है। तो ये हो जाएगी आपकी हाफ के और एक्स। अब बच्चे आपकी जो एक्स है ये हो जाएगी L one minus L naught का होल स्क्वायर, है। एल वन क्या थी, maximum length of rope maximum, और एल नॉट क्या थी, अनस्ट्रेच्ड। तो पूरी खींची है एल वन मतलब तेईस मीटर, और अनस्ट्रेच होती एल जीरो, तो खिंचाव एक्स आपका कितना हो रहा है, L one minus L zero, तो हाफ के एक्स स्क्वायर में बच्चे इसको हमने पुट कर दिया, ठीक है। अब वो जो इक्विलिब्रियम पोजीशन है, एट इक्विलिब्रियम पोजीशन, जो दूसरा डायग्राम हमने बनाया है, सेकंड वाला डायग्राम दोबारा से पीछे जाके आप देख लीजिए। अब हम लोग उसकी बात करेंगे। तो इक्विलिब्रियम पोजीशन पर यहाँ पे मैं जनरल सा डायग्राम बना दे रहा हूं बच्चे, लाइक दिस। ये बाबूजी लटक रहे हैं, तो इनका जो टकले के नीचे हमने एमजी वेट बनाया वो नीचे की ओर बनाया, और इनको रस्सी का टेंशन ये संभाल रहा है, और इनमें एक्स खिंचाव हो गया है। भाई इक्विलिब्रियम पे जब वो लटका रहेगा तो उसके अंदर कुछ स्ट्रेचिंग तो होगी, वो मान लेते हैं एक्स है, ठीक है। अब आप जानते हैं यहाँ पे टेंशन रिस्टोरिंग फोर्स है, तो restoring force F proportional to minus X होता है, यानी tension proportional to minus X होगा। लेकिन टेंशन जो है वो mg के बराबर है इक्विलिब्रियम में, लेकिन mg और x की डायरेक्शन सेम है, तो यहाँ से माइनस गायब हो जाएगा, तो mg proportional to x हो जाएगा। तो यहाँ से प्रोपोर्शनल हटाएँगे तो mg is equal to हम क्या लिख सकते हैं, kx लिख सकते हैं, is equal to k। अब यहाँ पे L2 minus L naught लिखेंगे, L2 minus L naught. L2 क्या चीज है, इक्विलिब्रियम पे रोप की लेंथ, यानी स्टार्टिंग से लेके और यहाँ तक इक्विलिब्रियम पे रोप की लेंथ कितनी है, वो L2 है, है? तो L2 minus L0 ये आपका आ गया, ये इक्वेशन आ गई बच्चों 2 और ये इक्वेशन आ गई बच्चों 1। जरा ध्यान से देखिएगा इसको। नेक्स्ट स्लाइड पे जा रहे हैं बच्चों, इक्वेशन 1 और इक्वेशन 2, ये दो इक्वेशन हमने निकाल लिए। अब हम equation, equation 1 divided by equation 2 करेंगे, तो ये हो जाएगा mgh divided by mg is equal to 1 upon two K L one minus L naught का होल स्क्वायर डिवाइडेड बाई ये हो जाएगा आपका K L two minus L naught हो जाएगा बच्चों, ठीक है। अब यहाँ एम जी से एम जी कैंसिल हो जाएगा बच्चे, तो ये हो जाएगा H by one is equal to, और यहाँ के से के कैंसिल हो जाएगा, तो ये हो जाएगा L one minus L naught का whole square divided by L two minus L naught हो जाएगा, ठीक है। और ये 2 लगा हुआ है, 2 छूटा जा रहा था, ये वन अपॉइंट टू का 2 लगा हुआ है। ऊपर ओपन कर दिया ए माइनस बी का होल स्क्वायर, तो ये हो जाएगा A square plus B square minus two A B और डिवाइडेड बाई हो जाएगा two L two minus L naught हो जाएगा बच्चे, ठीक है। अब इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारा हो जाएगा two L two H minus two L naught H is equal to L one square plus L naught square minus two L one L naught. तो बच्चे यहाँ से हो जाएगा L naught square plus two H L naught minus two L one L naught plus L one square minus two H L two is equal to zero. यहाँ कॉमन लेने के बाद आपका आ जाएगा L naught square plus two L naught bracket में H minus L one plus L one square minus two H L two is equal to zero. ठीक है, अब यहाँ पे हम वैल्यू डालना शुरू करेंगे तो वैल्यू हो जाएगी ये एच माइनस एल वन, तो ये वैल्यू हो जाएगी L naught square plus two L naught, ये हो जाएगी पच्चीस माइनस तेईस प्लस ये हो जाएगी तेईस स्क्वायर माइनस टू इंटू पच्चीस इंटू पंद्रह इज इक्वल टू जीरो। ठीक है, तो फिर नेक्स्ट स्लाइड ले लेते हैं। तो ये हमारा आ रहा है, ये हमारा आ रहा है बच्चों L naught square plus four L naught plus five twenty nine minus seven fifty is equal to zero, यानी ये हो जाएगा एल नॉट स्क्वायर, या स्क्वायर छूट गया था, L naught square plus four L naught plus four L naught minus two two one is equal to zero. अब इसको हम सॉल्व करेंगे मिड टर्म स्प्लिटिंग से। L naught square plus seventeen L naught minus thirteen L naught minus two two one is equal to zero. तो यहां से L naught L naught plus सत्रह minus thirteen L naught plus सत्रह इज इक्वल टू जीरो। तो एल नॉट की वैल्यू माइनस सत्रह और एल नॉट की वैल्यू प्लस तेरह आ गई, तो ये अनएक्सेप्टेबल है, तो वैल्यू प्लस तेरह होगी, यानी कि अनस्ट्रेच स्ट्रिंग हमने निकाल ली है तेरह मीटर की, अनस्ट्रेच स्ट्रिंग तेरह मीटर की निकाल ली। अब बच्चों during equilibrium, during equilibrium, equilibrium के समय आप ध्यान दीजिएगा कि अब हमने हमारा जो पहला क्वेश्चन का पहला टास्क था वो हमने पूरा कर लिया है। ठीक है, अब ड्यूरिंग इक्विलिब्रियम हम देखेंगे कि ये पर्सन लटके हुए हैं और यहाँ ऊपर टेंशन टी लग रही है, जिसे हम रिस्टोरिंग फोर्स एफ एस भी कह सकते हैं, ये एम जी लग रहा है। तो आप जानते हैं कि T proportional to minus X और टी एम जी के बराबर है इक्विलिब्रियम पे, और एम जी और एक्स की डायरेक्शन सेम है, तो M G proportional to X यानी M G is equal to K X, यानी M G is equal to K X X L two minus L naught. ये रिलेशन हमने पहले भी निकाला था। अब हम एम बाई के कर लेते हैं, के को इधर ले आते हैं और ये आपका हो जाएगा L two minus L naught upon G हो जाएगा। यहां से के की वैल्यू हो जाएगी M G upon L two minus L naught. ठीक है, ये आपकी सिचुएशन हो गई। अब इस रिलेशनशिप को बच्चों हम पुट करेंगे, इस रिलेशनशिप को हम पुट करेंगे तो हम क्या करते हैं कि आपको एक चीज बताते हैं कि जब ये बंदा इक्विलिब्रियम पोजीशन पे यहाँ पे आके लटक रहा है तो यहाँ पे इसकी पोटेंशियल एनर्जी मैक्सिमम थी, गिरते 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 यहाँ पर इसकी इतनी पोटेंशियल एनर्जी कम हो गई है, यही पोटेंशियल एनर्जी इसकी अन्य एनर्जी में कन्वर्ट हो गई है। तो बच्चे एक बात याद रखिएगा, इसकी जो पोटेंशियल एनर्जी जितनी कम हुई है वो पोटेंशियल एनर्जी, भाई यहाँ पे आप देखिए कि खींची हुई स्ट्रिंग की हाइट L2 है और ये H नॉट है, तो इसकी potential energy M G L two plus H naught, ये एनर्जी कन्वर्ट हो गई है। और इक्विलिब्रियम पोजीशन पर इसकी वेलोसिटी को v ले लेते हैं तो हाफ एम वी, अच्छा इक्विलिब्रियम पोजीशन पर इसकी वेलोसिटी मैक्सिमम होगी तो half M V square plus उसमें दो मतलब थोड़ा खिंचाव भी है तो खिंचाव हाफ के एक्स स्क्वायर है, हाफ के और खिंचाव आपने L two minus L naught का होल स्क्वायर ले लिया है, ठीक है। तो यानी कि इस वाली काइनेटिक एनर्जी में और इस वाली इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी में ये ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी बदल गई है। ये पॉइंट मैं फिर से कंपेयर कर दे रहा हूं कि यहां से यहां तक इसकी खिंचाव वाली हाइट L2 है लेंथ, और ये भैया जी की हाइट H नॉट है, तो कुल हाइट जो है L two plus H naught है, तो इतनी potential energy, gravitational potential energy इसकी कम हो गई। और आपको पता है इक्विलिब्रियम पे इसके अंदर थोड़ा खिंचाव होगा, भाई 15 मीटर पूरी लेंथ है, 13 मीटर आई है स्ट्रेच की, तो 2 मीटर का खिंचाव है, तो खिंचाव वाली elastic potential energy L two minus L naught का whole square half K X square. और जाहिर सी बात है बंदा जब इक्विलिब्रियम तक आएगा, मतलब जब स्टार्टिंग से आ रहा होगा तो रुक तो जाएगा नहीं, नीचे जाएगा, लेकिन यहाँ पर इसकी वेलोसिटी जो हो चुकी होगी वो मैक्सिमम हो चुकी होगी, तो ये हाफ एम वी स्क्वायर है। अब बच्चों इसी रिलेशन का उपयोग करके हम फर्दर इसका सेकेंड पार्ट सॉल्व करेंगे। मेरे पास 15 मिनट की रिकॉर्डिंग की कैपेसिटी रहती है, तो 14 मिनट हो चुके हैं, तो इसके सेकेंड पार्ट में हम बच्चों इसको लेके आएंगे। इसका सेकेंड पार्ट आप देखिएगा। Thank you very much.